एक समय की बात है, एक गाँव में दो मित्र रहते थे। दोनों साथ खेलते, साथ पढ़ते, साथ खाना खाते। जब दोनों मित्र बड़े हुए तो उन्होंने फैसला किया कि हम दोनों शहर जाकर नौकरी करेंगे। कुछ दिन बाद दोनों मित्रों ने अपना अपना सामान बांधा और शहर जाने के लिए अपनी यात्रा शुरू की। कुछ देर चलने के बाद दोनों ही दोस्त थक गए थे। उन्होंने अब आराम करने की सोची, लेकिन उन्होंने देखा कि सामने से एक बौद्ध भिक्षु चिल्लाते हुए आ रहा है, जो कि बहुत डरा हुआ है। उन्होंने बौद्ध भिक्षु को रोका और उसको पानी दिया। उनमें से एक मित्र ने इस डर का कारण पूछा, तब बौद्ध भिक्षु ने उत्तर दिया कि जंगल में आगे चुड़ैल है, तुम्हें भी आगे नहीं जाना चाहिए। मुझ पर विश्वास करो, तुम्हें भी वापस मुड़ जाना चाहिए और अपनी ज़िंदगी को बचाना चाहिए। इतना कहकर बौद्ध भिक्षु चला गया। दोनों मित्र बौद्ध भिक्षु की बात को सुनकर डर गए और दुविधा में पड़ गए, लेकिन उनके पास आगे बढ़ने के अलावा कोई चारा नहीं था। इसीलिए उन्होंने हिम्मत जुटाई और जंगल में आगे बढ़ने लगे। उन्होंने कुछ दूरी ही तय की थी कि उन्हें एक बड़ा थैला दिखाई दिया। दोनों मित्रों ने जब उस थैले को खोला और खोलकर देखा तो थैला सोने के सिक्कों से भरा हुआ था। दोनों मित्र इतने सारे सोने के सिक्के देखकर नाचने लगे और खुश होने लगे कि हमारा निर्णय बिल्कुल सही था जो हम जंगल में आगे बढ़े। इतने सारे पैसों में हमारी सारी ज़िंदगी अच्छे से गुजर जाएगी। दोनों मित्र बौद्ध भिक्षु पर हंसने लगे और उन्होंने सोने से भरा थैला पेड़ के पास रख दिया और निर्णय लिया कि हम इन सिक्कों को आधा आधा बांट लेंगे। अब दोनों मित्र खुश थे, साथ में उन्हें भूख भी लग रही थी। उनमें से एक ने खाने बनाने का इंतज़ाम करना शुरू किया और दूसरा पानी लेने के लिए नदी के किनारे जा पहुँचा। नदी के किनारे वह सोचने लगा कि क्यों ना वो सारे सोने के सिक्के रख ले और पूरी ज़िंदगी बिना पैसे कमाए गुजारे। उसने नदी के किनारे से नुकीली चीज़ उठाई और उसको नदी के किनारे पड़े पत्थरों पर घिसकर पैना कर लिया और अपने कपड़ों में छुपा लिया। जब वह वापस आया तो उसका मित्र खाना बना रहा था। वह अब अपने मित्र को मारने के लिए सही समय का इंतज़ार कर रहा था। कुछ देर बाद उसने अपने मित्र पर हमला किया और हमला इतना तेज़ था कि उसके मित्र की मृत्यु उसी समय हो गई। मित्र के मर जाने के बाद उसने सोचा कि क्यों ना घर जाने से पहले खाना खा ले।
लेकिन जैसे ही उसने वो खाना खाया, उसके मुंह से खून आने लगे और उसकी तबीयत खराब होने लगी। वह समझ गया, जब वह पानी लेने गया था तब उसके दोस्त ने भोजन में जहरीले मशरूम मिला दिए थे। कुछ ही समय में दोनों दोस्तों की मृत्यु हो गई और बौद्ध भिक्षु की बात सच साबित हो गई, क्योंकि पैसों के रूप में वो चुड़ैल ही थी जिसकी वजह से दोनों दोस्तों की मृत्यु हो गई। इसीलिए हमें लालच नहीं करना चाहिए और अपनों के बीच पैसों को नहीं लाना चाहिए, वरना आप लालच में वो सब भी खो देंगे जो आपके पास है। तो अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।